वेलकम डियर स्टूडेंट्स, मैं शिवम और आप जुड़े हुए हैं JNV Maths के साथ। आज हम बात करेंगे आपके एंट्रेंस एग्जाम के नेक्स्ट चैप्टर की, जिसका नाम है Algebraic Operations. Algebraic Operations यानी बीज गणितीय संक्रियाएं किस तरीके की होती है और किस तरीके के क्वेश्चंस इससे रिलेटेड आपके एंट्रेंस एग्जाम में आते हैं, आज हम उसे समझेंगे। इस क्लास में थोड़ा सा बेसिक समझेंगे और बेसिक में क्या है वो अभी देखिए। एल्जेब्रिक ऑपरेशन मतलब जो भी आपने अलजेब्रा के फॉर्मूले याद कर रखे हैं, आपको पता होगा आपने सातवीं आठवीं क्लास से शुरू किए हैं, वो आपको इसमें उपयोग करना होगा जो प्रश्न दिए होंगे उनमें। जैसे कि ए प्लस बी, इस सारे की पावर दो, आपने हमेशा ही इस फॉर्मूले को हल किया होगा या स्कूलों में करवाया गया होगा। ए प्लस बी की पावर दो या होल स्क्वायर क्या होता है, ए की पावर दो प्लस ए बी और प्लस बी की पावर दो। कई बच्चे इसे शॉर्ट फॉर्म में याद करने के लिए डायरेक्ट ऐसे लिख देते हैं, ए की पावर दो प्लस बी की पावर दो, सॉरी टू ए बी आएगा, प्लस टू ए बी। ये डिपेंड करता है कि आप कैसे इसे याद करें। आपको पता है one plus three is equal to four, three plus one is equal to four. जब आपको पता है कि एक में तीन जोड़ देंगे तो भी चार आएगा, तीन में एक जोड़ देंगे तो भी चार, चार आएगा, तो आप कैसे इस संख्या को, इस जोड़ को याद करें वो डिपेंड करता है आप पे या आपको कैसे आसानी हो, रटाफिकेशन नहीं लगाना। इसीलिए जैसे आपको ये फॉर्मूला लिखने में आसानी होती है वैसे आप लिख सकते हैं। लेकिन आज की क्लास का क्या मोटिव है, आपको कुछ सम ऐसे समझाएं जिनके साथ साथ इन Algebraic Operations या फॉर्मूले का यूज हम करा सके, आइडेंटिटी का यूज हम करवा सके, समीकरण का यूज हम करवा सके। तो आज इस क्लास में इन समीकरणों का यूज हम सीखेंगे जो कि आपके लिए है बेहद ज़रूरी। आज का पहला सवाल, 1570 गुना में सतासी, यानी अब इसने बोल दिया अभी 87 की मल्टीप्लाई होगी किसके साथ, 1587 गुना में 87 गुना में सतासी, सॉरी 1570 गुना में 87 एंड प्लस में 1570 गुना में 13, प्लस में 1570 गुना में 13। ये आपको एक क्वेश्चन दे दिया और बोलेंगे सिंप्लीफाई दिस या सरलीकरण कीजिए या इसे हल कीजिए, सोल्व दिस। तो इस टाइम आपको याद आना चाहिए कि इसे कैसे याद करें, क्योंकि जब 87 की इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये काफ़ी लंबा चला जाएगा, या इसकी 13 के साथ मल्टीप्लाई फिर ये लंबा चला जाएगा, और इन दोनों की मल्टीप्लाई करके फिर सम करेंगे और फिर हमारा जो आंसर आएगा उसमें हमें कम से कम थ्री टू फाइव मिनट लग जाएंगे।
क्या लग जाएंगे? थ्री टू फाइव मिनट लग जाएंगे। इसीलिए Algebraic Operations का यूज करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। इन ऑपरेशन में हम समझते हैं कि कैसे हम इन सवालों को इतनी नहीं कम से कम इतनी मिनट में सोल्व कर सकें, यानी एक मिनट में कम से कम सोल्व कर दें। कम लगाएंगे वो हमारी प्रैक्टिस पे डिपेंड है। हो सकता है कई बच्चे थर्टी सेकेंड में इसे सोल्व कर दें। वो क्या क्यों करते हैं? तो कई बच्चे आपने देखे होंगे जल्दी से सोल्व कर देते हैं, उनकी प्रैक्टिस बहुत मजबूत होती है। मैंने बहुत बार बोला है, का-, काफ़ी बच्चे अभी भी वेट कर रहे हैं कि बुक परचेज करें या ना करें, कोर्स परचेज या करें या ना करें, उसका बेनिफिट नहीं समझ रहे, वो आपकी, आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन JNVMaths का कहना है अपने पेरेंट्स के पास जाइए, बोलिए कि हमें हमारे एंट्रेंस एग्जाम के लिए बुक की ज़रूरत है, हमें परचेज करवाइए ताकि हम एंट्रेंस एग्जाम को करेक्ट कर सकें, लाइक जो जिसकी, जिस भी एंट्रेंस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं। ये आपको समझ में आ गया। अब इसे हम लागू करते हैं। क्या करते हैं डियर स्टूडेंट? लागू करते हैं हमारे सवालों पे, हमारे क्वेश्चन के ऊपर। ठीक है, देखिए यहां पे दो चीज कॉमन है, पंद्रह सौ सत्तर, पंद्रह सौ सत्तर, ठीक है, one thousand five hundred seventy, one thousand five hundred seventy, दोनों कॉमन है। जब कॉमन होगा तो हम क्या करेंगे, इसको कॉमन निकाल लेंगे, यानी ये हमारे पास कॉमन है तो ये मल्टीप्लाई में कितना रह गया, एट्टी सेवन रह गया, बीच में साइन किसका है, प्लस का है, लिख लीजिए। ये तो हमारा कॉमन आ गया, ये कितना है, थर्टीन है। पंद्रह सौ सत्तर इसका मतलब क्या है, गुणा है, गुणा में ये कितना हो गया, हंड्रेड हो गया। उत्तर कितना आ गया, एक लाख सत्तावन हजार। उत्तर क्या आ गया, एक लाख सत्तावन हजार। कितना इजी था, सिंपली इतना ही करना था। अब ये फॉर्मूला क्या बना, ये फॉर्मूला बना है ए गुणा बी प्लस में ए गुणा सी, यानी हमारे पास ए कॉमन है, बी प्लस सी। ये भी एक आइडेंटिटी है या फॉर्मूला है या समीकरण है। ठीक है, तो इन समीकरणों के हल से देखिए हमने कितनी आसानी से इसको सॉल्व कर दिया। अगर वैसे आप मल्टीप्लाई करते तो पंद्रह सौ सत्तर को पहले गुणा करनी पड़ती सत्तासी से, फिर जो हल आता उसकी पंद्रह सौ सत्तर गुणा तेरह की गुणा के साथ जोड़ना पड़ता, तो इसमें आपको टाइम लगता। टाइम बचाने के लिए अलजेब्रा का आविष्कार हुआ है, और ये आविष्कार हम लोगों ने ही किया है, हमारे आम लोगों ने किया। साइंटिस्ट जिसे कहते हैं वो भी आम ही होते हैं भाई, वो भी आदमी ही होते हैं, लेकिन उन्होंने दिमाग लगाया कि how to solve easily these type. और ये एक्सप्रेशन जो है अलग अलग तरीके के मुश्किल मुश्किल जो सवाल है उसे हल करने के लिए कुछ क्रिएट नहीं किया गया। उन्होंने वैसे इतना ही देखा, अरे यार कॉमन आ रहा है तो इसको ऐसे फार्मूला बना देते हैं, और ऐसे फॉर्मूले आते ही हम कर देंगे। तो अगर वो कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते। हम भी वही रोटियां खाते हैं जो वो खाते हैं, वो कुछ अलग नहीं खाते। आगे का सवाल देखिए, सवाल नंबर दो, जिसमें हम अगला फॉर्मूला जो है करेंगे, साथ में हमारी प्रैक्टिस होती रहेगी क्योंकि हम सवालों के माध्यम से फॉर्मूला याद करेंगे। अगर मैं डायरेक्ट आपको फॉर्मूले याद करवाने लग जाऊं तो फॉर्मूले बहुत हैं, याद नहीं होते, प्रैक्टिस से याद होते हैं। वन फोर्टी मल्टीप्लाई विद 140 यानी 140 गुना 140 plus 60 plus 280 plus 60 plus sorry plus 60 into 280 plus 60 into 60, 60 multiply with 60। अब ये अगला सवाल है और इस सवाल में हमें हल करना है भी इसका आंसर कितना आएगा, इसको देखना है। अब इसको देखोगे पहले तो आप ये देखोगे कि इसकी इसके साथ गुणा, फिर इसकी इसके साथ गुणा, फिर 60 की 60 के साथ गुणा, और फिर इसको सम कर दो। भैया इसमें भी उतना ही टाइम लगेगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, कोई दो चीज़ों की एक साथ मल्टीप्लाई हो रही है, यानी एक ही पावर दो है। क्या है, एक ही पावर दो है, यानी एक ही ए के साथ दो बार गुणा है, यानी 140 140 दो बार गुणा है। प्लस में इसको पड़ा रहने दीजिए 60 इंटू टू एट्टी, क्योंकि धीरे धीरे समझ में आने लग जाएगा। प्लस में यहाँ पे भी 60 की गुणा दो बार है तो बी की पावर दो लिख दीजिए। यहाँ पे हमें ए का पता है कितना है, 140 है, बी का पता है कितना है, 60 है, कितना है, 60 है। तो हमें 60 तो मिल गया, तो यहाँ पे 140 कैसे आएगा, दो से मल्टीप्लाई जो 140 की होती है तब ये 280 बनता है। क्या बनता है, 280 बनता है। इसका मतलब ये फॉर्मूला कौन सा बन रहा है, ए की पावर दो प्लस टू इंटू 140 क्या था, ए था, इंटू 60 क्या है, बी है, प्लस में बी की पावर दो, ए की पावर दो plus two A B plus B की पावर दो, या ए की पावर दो प्लस बी की पावर दो प्लस टू ए बी। हमारे पास फॉर्मूला बन गया। अब इतना आसान है इसे करना, ए की पावर दो plus B two A B plus B की पावर दो। अब ये है किसका फॉर्मूला, ये फॉर्मूला है ए प्लस में बी की पावर दो का। किसका फॉर्मूला है ये, ए प्लस बी की पावर दो का फॉर्मूला है, होल स्क्वायर का फॉर्मूला है। तो हम लिख देंगे ए कितना है, 140 है, बी कितना है, 60 है, इसकी पावर कितनी है, दो है, और ये कितना बन गया, 200 बन गया, इसकी पावर कितनी है, दो है। दो का मतलब क्या है पावर का, उसकी दो बार गुणा, तो दो की स्क्वायर होगी चार, दो जीरो की दो बार गुणा चार जीरो, चालीस हजार हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो ये इतना सा ही करना था। लेकिन ये कब होगा, जब आपकी प्रैक्टिस होगी और जब सवाल को देखते ही आप पहचान जाओगे ये अरे भैया ये तो ये फॉर्मूला है, हमें सिर्फ ए प्लस बी का पावर दो करना है, उसे सोल्व करना है, हमारा आंसर आ जाएगा। सब्सक्राइब भी कर देना और बच्चों को और को भी भेजना, क्योंकि आगे हम नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ और ट्वेल्थ चारों क्लासेस जो है हमारे यूट्यूब पे चैनल पे करवाएंगे। आगे के स्टूडेंट को भी बोल देना कि नए सेशन से आगे की क्लासें भी हम स्टार्ट करने वाले हैं, ताकि आपकी तैयारी जो है आसानी से हो जाए। और सभी बच्चों को बोल दीजिएगा कि क्लासों की जो वीडियोज़ हैं फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी आपको, उसका कॉस्ट नहीं होगा, ठीक है। अगला सवाल, 203 इंटू टू जीरो थ्री, दो सौ तीन गुना में 203 माइनस में One ninety seven into one ninety seven, एक सौ सतानवे गुना एक सौ सतानवे। अब देखिए भैया, इस सवाल का ये कह रहा है हल निकाल दो, मान जाऊंगा आपको कम से कम टाइम में। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे टू टू यानी दोनों की सेम संख्याओं की मल्टीप्लाई है, तो ये क्या मान लो, ए की पावर दो मान लो, ये क्या मान लो, बी की पावर दो मान लो। ये फॉर्मूला किसका बनता है, ए प्लस में बी इंटू में ए माइनस में बी। ए की पावर दो माइनस बी की पावर दो फॉर्मूला होता है A plus B into A minus B. ये फॉर्मूले जो है अपनी नोटबुक में टाइप कर लेना, लिख लेना, ज़रूरी है इसको लिखना, क्योंकि मैथ भैया एक ऐसी चीज़ है जिसे जितना लिखोगे उतनी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी। समझ रहे हो ना प्रैक्टिस का मतलब? तो प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा करोगे, जितने ज़्यादा इस मैथ को लिखोगे, उतना ही ज़्यादा आपको ये आने लग जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें पता है ए की पावर दो माइनस बी की पावर दो क्या होता है, ए प्लस बी। तो 203 तो ए है, 197 सेवन क्या है, बी है, इंटू 200 क्या है, ए है, माइनस में 197 क्या है, बी है, इज इक्वल टू 203 और 197 कितना हो गया, 400 हो गया, इंटू में दो सौ, दो सौ तीन में से 197 जाएगा, कितना बचेगा, 6 बचेगा, कितना बचेगा, 6 बचेगा। तो छः चौके क्या होते हैं, 24 होते हैं। दो जीरो पड़ी है हमारे पास, बिल्कुल पड़ी है। ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। देखिए जब आपने इस सवाल को देखा, आपको ये फॉर्मूला अपने आप माइंड में आएगा, जैसे ही माइंड में आएगा आप इस ऐसे लिख दोगे, यानी ये 30 सेकंड का क्वेश्चन बन जाएगा। जब भी आप एंट्रेंस एग्जाम में जाते हो तो आपको पता होता है टाइम की कितनी वैल्यू होती है, क्योंकि उस टाइम टाइम ऐसा चलता है जैसे कि हमें खीर खाने के लिए दे दी, और जब होता हो जाता ना कि कुछ लोग खीर खा रहे हैं और जल्दी से वो खीर खत्म हो जाए, और हम सोचते हैं अभी अभी पाँच मिनट पहले ही तो ये बांटी थी, तो वही हाल होता है कि पाँच मिनट पहले तो हमें सीट दी थी, लेकिन जब भी आप सर ऊंचा करोगे तो आपको ऐसा अंदाज़ा होगा कि अरे तीस मिनट कैसे निकल गए, मैंने तो सर ही ऊंचा किया है। तो एग्जाम टाइम में ऐसा होता है, अगर आपको सब कुछ आ रहा है तो भी आपके पास टाइम कम है, अगर आपको कुछ नहीं भी आ रहा तो भी आपके पास टाइम कम है, क्योंकि नहीं आ रहा है तो बैठे बैठे वैसे ही बोर हो जाओगे, दूसरों को देख के वैसे ही टाइम का ध्यान रहे नहीं रहेगा, और फिर आप सोचोगे कि अरे यार गलत जगह फंस गए। फंसे गलत जगह नहीं, आप पढ़ के नहीं गए। पढ़ के कैसे जाओगे, प्रैक्टिस करने से जाओगे, और कैसे जाओगे, बुक परचेज करने से जाओगे, और कैसे जाओगे, कोर्स से जाओगे, और कैसे जाओगे, यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस देख के जाओगे। पर वीडियोस देखना मतलब वीडियोस देखना नहीं होता, वीडियोस को देखने के बाद उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन करने पड़ते हैं और उसके लिए प्रैक्टिस सेट की ज़रूरत होती है। और प्रैक्टिस सेट कहाँ मिलेगा, बुक के अंदर मिलेगा, और वो कहाँ मिलेगी, हमारी JNVMaths dot com website पे मिलेगा। ठीक है, तो ये है आगे का सवाल। देखिए और आगे वाला सवाल आपको झकझोर देगा अगर आपने आइडेंटिटीज पे ध्यान नहीं दिया। एक आठ, एट्थ क्लास के अंदर आठ सर्वसमिकाएं हैं और मैं वही सर्वसमिकाएं ही करवा रहा हूं और कुछ नहीं है। और उन सर्वसमिकाओं का यूज जो सब, जो कि सेकंड चैप्टर में है 2.4 के बाद, ठीक है, 2.4 के बाद आठ आइडेंटिटी आ जाती, आ जाती है, उनको कर लिया ना भैया, लाइफ जिंगा लाला है, फिर हो जाएगा सब कुछ। अगला सवाल है 4.54 इंटू, यानी चार पॉइंट चौपन गुना में चार पॉइंट चौपन गुना में चार पॉइंट चौपन, यानी four point four five four into four point five four into four point five four, minus में टू पॉइंट फोर्टीन, माइनस में टू पॉइंट फोर्टीन इंटू में टू पॉइंट फोर्टीन इंटू में टू पॉइंट फोर्टीन। अब देखो कई बच्चे बोलेंगे मुझे कि सर इसको फोर्टीन नहीं बोला जाता, वन फोर बोला जाता है। पता है भैया, लेकिन ये आपको जल्दी में करवाने का काम है क्योंकि आपको भी तो टाइम वेस्ट नहीं करना ना। इन डिवाइड बाय, इसके बटा में क्या आ जाएगा देखिए, four point five four into four point five four, four point five four into four point five four plus में four point five four, four point five four multiply with two point one four, फिर इसके प्लस में क्या आ जाएगा two point one four into two point one. आपने सवाल को देखा, देखते ही आपने देखा कि हे राम ये कोई सवाल हुआ। बिल्कुल राम जी ने सही काम किया, ये सवाल ही हुआ, लेकिन हाउ टू सॉल्व इट हम करेंगे ना भैया, हम बैठे हैं ना, इसीलिए तो है। यूट्यूब JNV Maths हमेशा आपके साथ है, लेकिन वेबसाइट भी साथ, उसका भी ध्यान रखना, वहाँ पे क्विज मिलते हैं डेली। यहाँ पे क्या है, एक ही संख्या की तीन बार गुणा है, तो यानी यानी है तो ये एक ही पावर तीन, यानी किसी भी संख्या के तीन बार गुणा उसकी पावर तीन। अच्छा माइनस में देखोगे कि यहाँ पे भी इसकी पावर तीन है, तो यानी ये अलग संख्या है तो बी की पावर तीन। यहाँ पे ये देखोगे एक ही संख्या के दो बार गुणा है जो कि ए है, ठीक है, तो ए की पावर दो। यहाँ पे देखोगे कि ये क्या है, ए की और बी की गुणा है, तो हम लिख देंगे प्लस में ए गुणा बी। यहाँ पे देखोगे कि बी की पावर दो है, प्लस में बी की दो बार गुणा। ओके, ये हमारा फॉर्मूला है। और ये फॉर्मूला है किसका, ये फॉर्मूला है किसका वो आपको पता होना चाहिए। ए की तीन माइनस बी की तीन, ये यहाँ पे आ गया। ये किस चीज का फॉर्मूला बन रहा है? यार यार ये ऐसा क्या है जो आपको समझ में नहीं आ रहा, किसका फॉर्मूला हो सकता है? क्या आपको कुछ समझ में आ रहा है? क्या आपने कहीं इसको देखा है? जी बिल्कुल देखा है, मैं बताता।
ए की पावर तीन माइनस बी के पावर तीन इज इक्वल टू होता है ए माइनस बी इंटू में ए की पावर दो प्लस में ए बी प्लस में बी की पावर दो। किसके बराबर होता है? ए की पावर तीन माइनस बी की पावर तीन इज इक्वल टू होता है A minus B into A की पावर दो plus A B plus B की पावर दो। ये ऐसे ही दिया हुआ है, ए की पावर तीन माइनस में बी की पावर तीन। अब इसने क्या किया है, इसने क्या किया है, जो यहां पे बचा है ना, ये देखिए, इसने जो ये ए की पावर दो plus A B plus B की पावर दो है ना, इसके क्या कर दिया, डिवाइड में कर दिया, क्योंकि बराबर है, गुणा में चीज इधर आके क्या हो जाएगी, भाग में आ जाएगी। तो यही किया ना इसने, इसको इसको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। जब इसको डिवाइड कर देगा इसके, तो क्या बचेगा, ए माइनस बी बचेगा। भैया इतना आसान। तो हमारे पास क्या बचा है, ए बचा है 4.54 माइनस में बी क्या बचा है भैया 2.14। तो ये 4 से 4 0 हो गया, 5 में से 1 4 हो गया, ये 2 हो गया, आंसर हमारा हो गया 2.40। आंसर क्या हो गया 2.40। अब सोच के देखिए अपने दिमाग के अंदर कि आपको इसका फॉर्मूला पहले ही पता होता तो इसे लिखने की जरूरत नहीं थी, वहां पे साबित नहीं करना है क्योंकि रफ शीट आपके घर आएगी तो वहां कुछ नहीं देखेंगे कि इसको आपको इसको फॉर्मूला आता है या नहीं आता। आपको साबित करने के लिए इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना। अगर आपको ये आता है तो डायरेक्ट लिखो कि इसमें से ये घट गया भैया, आंसर आ गया। तो इतना बड़ा प्रश्न, इसका उत्तर इतना ही है, ऐसे ही सॉल्व करना, A minus A minus B. उम्मीद है कि आप सभी को समझ में आ रहा होगा, और समझ में भी आ रहा है तो अच्छे से समझ में आ रहा होगा। और ज़रूरी ये है कि ऐसे सवालों को अच्छे तरीके से करना है, अच्छे तरीके से, ताकि गलती ना हो। अगर फॉर्मूला लिखना भी पड़ जाए तो लिख के देख लीजिए, चेक कर लीजिए कि क्या आपका जो केस जो आप बना रहे हैं वो सही है या नहीं है। ठीक है, तो जितना हो सकता है उसको इतना आसान वे से देखें, फिर समझें और फिर उसको करें। आगे का सवाल है 9.64 प्लस 9.64 प्लस 7.36, 7.36 और इस सारे की पावर 2 माइनस में 9.64 माइनस में 7.36 और इस सारे की पावर 2, और इसको डिवाइड कर दिया किससे, देखिए 9.64 इंटू में 7.36। अब आपने इसको देखा और देखने के बाद समझा कि यह है तो भाई तकड़ी चीज़, क्योंकि तकड़ी तो होगी, क्यों होगे? क्योंकि ये समझ से बाहर हो गया भैया, पॉइंटों में चल रहा है। पर ऐसा कुछ नहीं है, हमें क्या है, इसको एक तरीके से करना है। इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए। यहाँ ए बी है और कुछ नहीं है, A B A B A B, क्योंकि सेम संख्याएं हैं। तो यहाँ पे क्या, क्या करोगे, ए प्लस में बी की पावर दो कर दोगे, माइनस में ए माइनस में बी की पावर दो कर दोगे, और बटा में क्या कर दोगे, ए गुणा में बी, क्योंकि ए बी तो है। अब क्या है, इसे सोल्व कीजिए। ए प्लस बी की पावर दो का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस में बी की पावर दो का फॉर्मूला होता है ए की दो प्लस बी की दो प्लस टू ए बी, यही होता है ना। तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे ए की पावर दो प्लस में बी की पावर दो प्लस में टू ए बी, माइनस में, ये फॉर्मूला सेम है लेकिन माइनस में है, तो माइनस में होगा तो क्या होगा, ए की पावर दो प्लस में बी की पावर दो माइनस में टू ए बी, माइनस में क्या हो जाएगा, टू ए बी हो जाएगा। ये माइनस का फॉर्मूला होता है। अपॉन में क्या है, ए गुणा बी यानी ए बी। अब ये क्या है, यहाँ पे साइन माइनस का है, क्या है, माइनस का है। तो माइनस का साइन अगर इस ब्रैकेट को हटाए, ब्रैकेट का मतलब क्या है, गुणा में है, तो इस गुणा को हटाए तो ये प्लस की जो संख्या है ना वो किसकी हो जाएगी, माइनस की हो जाएगी, और जो माइनस की संख्या है वो किसकी हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी। तो ये माइनस वाला इससे कट गया, ये इससे कट गया, क्योंकि ए की पावर दो में से ए की पावर दो गया जीरो, बी की पावर दो में से बी की पावर दो गया जीरो, टू ए बी प्लस में टू ए बी कितना होता है, फोर ए बी होता है, कितना होता है, फोर ए बी होता है, और बटा में क्या है, ए बी है, तो ए बी से ए बी कट गया, आंसर क्या आ गया, फोर आ गया। अब इसे सोल्व करने की जरूरत नहीं है। इस टाइप के कोई भी प्रश्न आ जाए जिसमें दिया हो ए प्लस बी की पावर दो माइनस में ए माइनस बी की पावर दो, उसका आंसर हमेशा ही कितना आएगा, फोर आएगा। कितना आएगा डियर स्टूडेंट, फोर आएगा। इस टाइप के क्वेश्चन का आंसर फोर आएगा। इसे दशमलव से सॉल्व करोगे तो टाइम लगेगा, डायरेक्ट इसका फॉर्मूला बना के इसको हल करोगे, डायरेक्ट इसका फॉर्मूला बना के इसको हल करोगे। आज की क्लास कैसे लगी मुझे बताना ज़रूर है, क्योंकि ये क्लास बड़ी अच्छी है, Algebraic Operations की है। इसका सेकंड पार्ट आएगा जिसमें और मुश्किल टाइप के प्रश्न होंगे, क्योंकि अभी जो आपने देखा है वो बेसिक टाइप के कुछ प्रश्न थे। आगे आगे देखो होता है क्या, लेकिन वो भी आप करेंगे, वो भी आप करेंगे क्योंकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। और प्रैक्टिस के लिए क्या करना है मैं बार बार नहीं बताऊंगा, वो आपको अपने पेरेंट्स से बात करनी होगी। अगला सवाल देखिए डियर स्टूडेंट, 2.3 की पावर तीन, 2.3 और इस सारे की पावर कितनी है तीन, प्लस में 0.027, प्लस में 0.027, डिवाइड बाय, डिवाइड बाय 2.3 की पावर 2, 2.3 की पावर 2, 2.3 की पावर 2 माइनस में 0.69, माइनस में 0.69 प्लस में 0.09, प्लस में zero point zero nine. इसमें इसका आंसर कितना आएगा, कौन सी आइडेंटिटी लगेगी, आइडेंटिटी कह दो, सर्वसमिका कह दो, फॉर्मूला कह दो, कुछ भी कह दो, वो कौन सा लगेगा, कैसे इसका हल होगा, मुझे इसका आंसर भेजोगे आप कमेंट बॉक्स में। लेकिन इसके साथ साथ सब रुकिए रुकिए रुकिए, ये भी बता देता हूं कि कमेंट में मुझे ज़रूर कहना है कि अगर आपसे नहीं हुआ तो कि सर समझा दीजिए, फिर मैं आपको ये क्वेश्चन अगले पार्ट में समझा दूंगा। अगले पार्ट में इसी प्रश्न से हम हल शुरू करेंगे वीडियो को और इसी प्रश्न से आगे और मुश्किल प्रश्नों की ओर चलते जाएंगे। आज के लिए इतना ही, लेकिन जल्द ही मिलेंगे एक नई क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत।